कॉंगर्स पार्टी की पूरवद्धिक्ष राहूल गांधी ना सरिफ इन दिनों सोसल मीडिया पर बहुत जादा एक्टिव दिखाए दे रहें बलकि वो मोदी सरकार को घेरने का भी कोई मौका नहीं छोड़ है आपको बता दे राहूल गांधी का यही एक्टिवनेस देख कर कॉंगर्स पार्टी अलाकमान सूनिया गांधी नोने राजस्थान की जिम्मेदारी सौपी है राहूल मौजुदा समय के अंदर जिस तरह से जबर्दस्ट परफॉर्मेंस दे रहें और पार्टी नेताओं को एक चुट करने का काम कर रहें उसे देख कर तो ऐसा लगता है कि आगामी चुनाव में कॉंगर्स बड़े स्तर पर चुनाव जीत सकती है और कॉंगर्स एक बार फिर बीजेपी को धूल भी चटा सकती है आपको बता दे कि राजस्थान में गहलोत सरकार के अंदर जो अंदरूनी लड़ाई देखने को मिल रही है उसे खत्म करवाने में राहूल गांधी बड़ी भूमी का निबा सकते है और सचिन गहलोत के बीच मनमुटाओ को खत्म करवा कर सचिन को राजस्थान की बड़ी जिम्मेदारी दिलवा सकते है यानि कि जिस पल का इंतजार सचिन पाइलेट कर रहे थे वो वक्त अब आता दिखाई दे रहा है याहलोत के बसीने भी अब छूटते दिखाई दे रहें आपको बता दिया अगर राजस्थान में बड़ा फेर बदल होता है तो इसमें बहुत बड़ा हाथ राहूल का ही बताया जाएगा SPN 9 नियूजरूम की रिपोर्ट